Join the battle.
So hello guys this is Riyan Singh और गाइस आप लोग का एक और नई वीडियो में स्वागत है।
Be the legend.
और गाइस इस वीडियो में मैं करने जा रहा हूँ the Aditech versus the batch 99 और इन दोनों के बीच आज होगा full toss comparison and guys ये कंपैरिजन खाली क्लैश स्क्वाड के लिए ही होगा। तो गाइस चलें इस वीडियो को करते हैं कंपेयर। तो आज मैं सबसे पहले लिखूंगा दी Aditech भाई की आईडी, क्योंकि ये मेरे कंपेयरिंग लिस्ट में पहली बार आए हैं तो इनकी आईडी लिखना पहले बनता है। तो इनकी आईडी है seven seven nine zero eight four then eight five and 1. And here is Aditech and guys he is online with 80 esports and Grandmaster में बैठे हुए हैं 345 बैचेस विद लाइट पास। और इनको जैसे ही मैंने किया है इंस्पेक्ट, इनके पास है के कैरेक्टर और बहुत ओपी ड्रेस लग रही है, पेट भी नया वाला अच्छा है। जहाँ तक देखोगे सारे लाइट पास लिए इनके लाइक 6000 प्लस हैं, विद ग्रैंड मास्टर में बैठे हैं जो कि बहुत ही बड़ी बात होती है। और गोल्ड 3 में है क्लैश स्क्वाड में। तो इनका लेवल है 66 और ये जो जिस गिल्ड में है उनके लीडर ये खुद ही हैं। और ये लीडर होने के साथ साथ अब इनकी हम लोग बात करेंगे प्रोफाइल में। तो प्रोफाइल में जैसे ही हम गए तो यहाँ पर हम लोग आज खाली cash clash squad career, clash squad and clash squad rank के बारे में ही बात करेंगे। तो सी एस कैरियर में जैसे ही हम आए तो यहाँ पे इनकी के डी है 1.80 की विद हेडशॉट रेट 61.95% का, बहुत ओपी है। एंड इनका विन रेट है 47.55% का, जो कि एक तरह से सही है। क्लैश स्क्वाड में देखते हैं तो क्लैश स्क्वाड में इनकी केडी है 1.63 की विद हेडशॉट रेट 56.97% का एंड विन रेट है 39.29%, यानी कि विन रेट के मामले में बहुत ख़राब है और इनका हेडशॉट रेट बहुत अलग लेवल का है। बात करें क्लैश स्क्वाड रैंक की तो क्लैश स्क्वाड रैंक में इनकी केडी 1.88 की है एंड हेडशॉट रेट है 67.15% का विद विन रेट 42.42% का। तो इनका हेडशॉट रेट और केडी ठीक ठाक है। तो मैं कह सकता हूँ कि, अम, इनकी आईडी ना ज़्यादा ख़राब भी है ना ज़्यादा अच्छी भी, इनकी आईडी ठीक ठाक है। तो ये थी खाली इनकी आईडी का। अब हम बात करेंगे मेरे personally favourite the none other than the batch 99। और गाइज इनकी आईडी लिखने के लिए मेरे को रिफ्रेश करके ऐड में जाना होगा। तो इनकी यू आईडी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। तो इनकी यू आईडी मेरे को याद है यार, कहीं देखने की ज़रूरत ही नहीं। तो इनकी यू आईडी है three one double seven six eight zero eight and one. Here is our batch 99 with verified और कह सकते हैं द स्टीमर टिक के साथ। और इनको जैसे ही हमने किया इंस्पेक्ट, जैसे ही मैं इनको करता हूँ इंस्पेक्ट, यहाँ पर अपने फेवरेट रेड क्रिमिनल बंडल के साथ खड़े हैं और इनका लेवल है 69 विद 11,000 लाइक्स और इनके गिल्ड लीडर हैं हॉक नूब। जहाँ तक देखोगे लाइट पास ही लाइट पास, बीच में 2-3 हैं शायद जो नहीं लिए इन्होंने। और क्लैश स्क्वाड रैंक में हीरोइक में बैठे हैं, क्लैश स्क्वाड रैंक में हीरोइक में एंड रैंक्ड में प्लेटिनम 2 में। अब हम लोग बात करते हैं इनके प्रोफाइल में। तो प्रोफाइल में सी एस कैरियर में जैसे हम जाते हैं तो इनकी के डी है 2.23 की with, with headshot rate 56.59% का। तो यहाँ पे अपने बैच 99 भाई ने एक तरह से जीत चुके हैं क्योंकि इनका हेडशॉट रेट भी, आ, उनके Aditech भाई के आजू बाजू ही है और इनकी के डी उनसे बहुत ज़्यादा है। अब बात करते हैं इनका विन रेट के तो विन रेट है इनका 67.42 जो कि इनसे बहुत ज़्यादा है Aditech भाई से। क्लैश स्क्वाड की बात करें तो क्लैश स्क्वाड में इनकी केडी है 2.86 की, जहाँ ये वापस जीत चुके हैं क्योंकि इनका हेडशॉट रेट 55.25 परसेंट का है, क्योंकि उनके आजू बाजू ही है, इसलिए मैं इनको आगे रख सकता हूँ क्योंकि विन रेट के भी होना बहुत ज़रूरी होता है। और इनका विन रेट है 63.64 यहाँ पे भी ये जीत चुके हैं। और बात करते हैं सी एस रैंक की, सी एस रैंक में इनकी के डी है 2.65 की with headshot rate 57.18 percent and इनका विन रेट है 71.32 परसेंट का, यानी कि ओपी नो डाउट ये जीत चुके हैं। और ये एक तरह से जीतना ही था क्योंकि ये मेरे फेवरेट है ना, इसलिए भाई जीत गए। तो गाइस अगर आपको इनकी आईडी अच्छी लगी तो मेरे को ज़रूर से नीचे कमेंट करना, और अगर उनकी आईडी Aditech भाई की आईडी अच्छी लगी तो मेरे को ज़रूर ज़रूर वीडियो को लाइक करना। तो ये ये टास्क दिया मैंने आपको, और आप बता देना किसकी आईडी अच्छी लगी, वो आपके ऊपर है। तो गाइस अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर इस वीडियो वीडियो को लाइक कर देना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर कोई नया है तो।
Join the battle. Be the legend. Join the battle.
Thank you for watching this video, we will meet you in next video, till then bye bye.
Be the legend.